हेलो प्रेंज कैसे हैं आप सब I hope you all are doing great मैं हूँ सोनो मैं इफरमिशन सेंटर में आप सभी का स्वागत है तो आज हमारी 100 days daily word series का 7th day है और मुझे उमीद है कि अब तक के 6 वीडियो में से आपने बहुत कुछ सीखा और आप daily 10 words सीखना एंजॉय कर रहे हैं अगर आपने अभी तक के 6 वीडियो नहीं देखे हैं तो सारे वीडियो की लिंक नीचे description में है और सारे वीडियो आपको चैनल की playlist में 100 days daily word series playlist में मिल जाएंगे one by one तो वो वीडियो आप वहां से देख सकते हैं तो चलिए आज की वीडियो की बात करते हैं आज भी आपके लि जैसे के अगर आप बोलना चाहें कि नकल करना या फिर आप बोलना चाहें कि वह अंधिविश्वासी है या धार्मिक है तो धार्मिक और अंधिविश्वासी दोनों अलग बाते हैं तो उन दोनों words को हम English में क्या बहते हैं वह मैं आपको इस वीडियो में बताउंगी और बहुत important और बहुत सारे important words मैंने आपको बताया हैं जैसे कि वो लोगों के दिमाग के साथ खेल के अपनी बात मनवा लेती है तो दिमाग के साथ खेलना या लोगों को बहलाना उसके लिए English में क्या word है तो overall वीडियो आपके लिए useful है चली वीडियो स्टार्ट करते हैं और द क्योंकि यह बहुत important word है बढ़ हम बहुत जादा जगहों पर देखते नहीं है इसका मतलब manipulate का मतलब होता है चालाकी से काम निकालना कुछलता पूर्वक बातों को घुमाना या फिर हेर फेर करना आप example देखेंगे तो आपको ज़ादा समझ में आएगा इसके उपर example देखे she knows how to manipulate people इसका मतलब वो जानती है कि लोगों से चालाकी से काम कैसे निकालना है यहाँ पर आप समझ सकते हैं कि manipulate कितना important और कितना अलग type का word है जैसे कि manipulate का मतलब होता है 요 बातों क अपने तरीके से अपने फायदे के लिए यूज करना सामने वाले को उस तरीके से घुमाना जैसे आप बोलचर में एसा बोल ससकते हैं कि उसने उसको manipulate किया है मतलब उसने उसको अपनी बातों में घुमाया है या फिर आप manipulate word का यूज किसी भी data को मैनिप्लेट करने के लिए या कंप्यूटर में हेर फिर करने के लिए आप ऐसे भी यूज कर सकते हैं जैसे कंप्यूटर में उसने डेटा को मैनिप्लेट किया है मतलब कंप्यूटर में उसने डेटा को चेंज किया है या उसको बदला है हेर फिर किया है तो इस तरीके से आप manipulate का use कर सकते है, manipulate एक बहुत important word है, next word है आज का priority, priority एक अच्छा word है, जिसका मतलब होता है, प्रात्मिक्ता या अग्रता, मतलब priority का मतलब होता है, किसी को preference देना, दूसरे चीजों के उपर, मतलब दूसरे चीजों के उपर उसको मानना, example, from now on, you are my first priority, from now on, you are my first priority, इसका मतलब अब से, from now on, मतलब अब से, you are my first priority, आप मेरी पहली प्रात्मिक्ता है, अब से, आप मेरी पहली प्रात्मिक्ता है, याने मैं अब से, आपको सबके उपर रखूँगा, इस तरीके से आप priority का use कर सकते हैं, या फिर second example, आप ऐसे बोल सकते हैं, हर children are her priority, मतलब उसके बच्चे उसकी प्रात्मिक्ता हैं, तो priority एक अच्छा word है, next word है, exhausted, exhausted का मतलब होता है, थका हुआ या शक्ती हीन, example, he was exhausted after his return from the journey, he was exhausted after his return from the journey, इसका मतलब, यात्रा से लोटने के बाद वो थक गया था, या फिर, यात्रा से लोटने के बाद वो थका हुआ था, second example, I am feeling extremely exhausted, मतलब मैं बहुत थका हुआ या शक्ती हीन, फील कर रहा हूँ, मतलब मेरे अंदर बिलकुल भी energy नहीं है, आप इसको ऐसे बोल सकते हैं, या फिर आप अपनी बोलचाल में इसको ऐसी उसकर सकते हैं, आप कहीं सी यात्रा करके आ रहे हैं, जर्नी करके आ रहे हैं, और आप से आप कोई पूछे कि आप कैसा फिल कर रहे हैं, तो आप बोल सकते हैं, extremely exhausted, extremely exhausted, इसका मतलब बहुत जादा थका हुआ, तो exhausted एक अच्छा वर्ड है English का, next वर्ड है आज का flattery, flattery शायद आपको नहीं पता होगा, बट एक अच्छा वर्ड है, जिसका मतलब होता है चापलूसी या खुशा मत, इसका मतलब यहां तक कि उसकी चापलूसी भी उसे नौकरी नहीं दिला सकी, तो flattery का मतलब होता है चापलूसी, या फिर second example आप बोल सकते हैं, I always fall for his flattery, मतलब मैं हमेशा उसकी चापलूसी के चकर में फस जाता हूँ, तो flattery एक useful word है, या फिर आप अपनी बोलचाल में बोल सकते हैं कि उसकी नेचर में बहुत जाता flattery है, या उसका flattery वाला नीचर है, मतलब चापलूसी भरा उसका नेचर है, तो इस सरी किसे आप flattery को अपनी बोलचाल में और इंग्लिश में यूज़ कर सकते हैं, नेक्स वर्ड है आज का pretend, pretend again is a very useful word, बहुत जादा useful word है, जिसका मतलब होता है बहाना करना, धोंग करना या दिखावा करना, एक्जाम्पल, don't pretend in front of me, don't pretend in front of me, इसका मतलब मेरे सामने दिखावा मत करो, या फिर आप बोल सकते हैं second example जैसे, she has a nature of pretending, मतलब उसका दिखावा करने का nature है, और या फिर एक और एक्जाम्पल जैसे, she pretends to be rich, she pretends to be rich, मतलब वो रईस या अमीर होने का दिखावा करती है, तो pretend अच्छा word है, काफी useful word है, next word है आज का exception, exception का मतलब होता है अपवाद, I think अगर आपको हिंदी बनती है, तो आप अपवाद का meaning समझ रहे हैं, अपवाद का मतलब होता है, एक तरीके के एक community में कुछ अलग, जैसे अगर एक तरीके के लोग है, तो आप बोल सकते हैं कि ये वहाँ exception है, मतलब ये सबसे अलग है, तो exception का मतलब होता है, भीड से अलग होना, एक्जाम्पल, she is an exception, she is an exception मतलब वो एक अपवाद है, यानि वो सबसे अलग है, या फिर exception से ही exceptional बना हुआ है, exceptional मतलब सबसे अलग, जैसे आप बहुत बार medical term में, doctors को यूज करते हुए सुनते होंगे, कि ये एक exceptional case है, मतलब ये सबसे अलग या सबसे अनोखा case है, तो exception और exceptional काफी useful word है, next word है आज का rotten, ये एक requested word है, किसी ने पूछा था कि सबजियां खराब हो गई है, या फिर सबजियां खराब होने के लिए क्या word यूज होता है, तो rotten word यूज होता है, अब सबसियां सड़ गई हैं या सबसियां खराब हो गई है, या फिर second example आप सकीजे के पैसे भी बोल सकते हैं, कि apple यानि सेब सड़ गया है, तो आप बोल सकते हैं, the apple has gone rotten, तो rotten का मतलब होता है, सड़ा हुआ या बिगड़ा हुआ, next word है आज का imitate, का मतलब होता है अनुकरन करना या नकल करना, example, he can imitate शारुक खान, he can imitate शारुक खान, इसका मतलब वो शारुक खान की नकल कर सकता है, जैसे second example, kids imitate elders, kids imitate elders मतलब बच्चे बड़ों की नकल करते हैं, next word है, superstitious, Superstitious का मतलब होता है अंधविश्वासी या वहमी Example, He is extremely superstitious He is extremely superstitious इसका मतलब वो बेहद अंधविश्वासी है Superstitious मतलब अंधविश्वासी इसके उपर second example आप देख सकते हैं जैसे He is superstitious about number 13 मतलब वो number 13 को लेकर superstitious है अंधविश्वासी है तो superstitious एक useful word है Next और last word है हमारी list में Religious Religious का मतलब होता है धार्मिक Superstitious और Religious दोनों अलग word है Superstitious मतलब अंधविश्वासी याने जो वहम से भरा हुआ हो गलत फह्मियों से धर्म को लेकर गलत फह्मियों से भरा हुआ हो जबकि religious का मतलब होता है धार्मिक यानि जो भगवान में जादा मानता है इसके उपर example देखिए Her mother is a religious woman इसका मतलब उसकी मा एक धार्मिक मैला है या फिर आप बोल सकते हैं He is a religious person by nature मतलब वो nature से स्वभाव से एक धार्मिक इंसान है तो religious और superstitious दोनों ही अच्छे वर्ड हैं दोनों useful है आप जानते हैं कि उनको कब और कैसे यूज़ करना है तो यहाँ पर हमारे 10 words की list over होती है और अब हम फटाफट से आगे बढ़ते हैं और सारे words को एकी स्क्रीन पर देखके सारे words का revision कर लेते हैं तो सबसे पहला word था हमारी list का manipulate Manipulate का मतलब होता है चाला किसी काम निकालना या बातों को घुमा के अपना फायदा देखना Next word है priority, priority का मतलब होता है प्रात्मिक्ता या अगरता Next word exhausted, exhausted का मतलब होता है ठका हुआ या शक्तिहीन अगला word था हमारी list का flattery, flattery का मतलब होता है चापलूसी या खुशामत Next word pretend, pretend का मतलब होता है बहाना करना या दिखावा करना अगला word है exception, exception का मतलब होता है अपवाद Next word rotten, rotten का मतलब होता है सड़ा हुआ या बिगड़ा हुआ Next word imitate, imitate का मतलब होता है अनुकरन करना या नकल करना Ninth word है हमारी list का superstitious, superstitious मतलब होता है अंदुविश्वासी या वहमी Last word था religious, religious का मतलब होता है धार्मिक तो यहाँ पे हमारे 10 words की list ओवर होती है और उनका revision भी ओवर हो चुका है मुझे उमीद है सारे words आपको समझ में आए सबके उपर सारे sentences आपने अच्छे से सीख लिए तो यह थे आज की 10 words मुझे उमीद है सारे words आपको useful लगे होंगे imitate, superstitious, religious, manipulate करना ही सारे ऐसे words है जो मुझे लगता है आपको पता होना चाहिए अगर आपको भी useful लगे सारे words तो वीडियो को लाइक करिएगा और वीडियो को शेयर करिएगा ताकि जारा से जारा लोगों सीरीज के बारे में इस वीडियो के बारे में पता चल पाए और वो इस सीरीज से benefit ले पाए और अगर आप पहली बार इस चैनल पर आए हैं और आप पहली बार यह वीडियो देख रहे हैं तो आप चैनल को सब् पता चलता है कि आप क्या जानना चाहते हैं, किन वर्ट्स में आपको प्रॉब्लम हो रही है और ओर ओर सीरीज आपको कैसा कैसी लग रही है तो अगर आप मुझे कॉमेंट्स कि थू बताएंगे नहीं तो मुझे आपका उपीनिन नहीं पता चलेगा तो दू राइक यो कॉम झाल झाल